सोफे पे इतने सारे कपड़े इकट्ठे हो रखे हैं, सारे धुले हुए कपड़े हैं, इसमें मेरे भी कुछ स्वेटर्स वगैरह है। जब से मैं आई हूँ ना, आपको पता है ना शादी से, तब से ये कपड़े एक बार भी मैंने नहीं उठाए। मैं सोच रही आज करूँगी आज करूँगी, कपड़े ना और बल्कि बढ़ते जा रहे हैं। आप देखोगे ना, पहले थोड़े थे, अब और ज़्यादा कपड़े इस यहाँ पे इकट्ठे हो गए हैं। तो मैं कहा लगे हाथ तो आज फटाफट ये काम कर देते हैं। मुझे करीबन करीबन बीस से पच्चीस मिनट लग गए थे, क्योंकि सारे कपड़ों को ढंग से तय करके उनको उस अपने प्लेस पर रखा, मतलब विहान के कपड़े विहान की अलमारी में रख दिए मैंने, अपने कपड़े सारे तय कर करके अपनी अलमारी में रख दिए। सोफे तो अब ठीक लग रहे हैं, मैंने पूरे यहाँ से खाली कर दिए। मैं कहा सामान ना थोड़ा थोड़ा करके, उस दिन जिस दिन मैं आई थी ना मम्मी वहाँ से शादी से, उस दिन से का सामान यहाँ पे रखा हुआ था। आज टाइम लगा, मैंने सारा तय कर करके अलमारियों में लगाया, सारा धुले हुए कपड़े थे। और आज मैं नोटिस कर रही थी हमारी जो टाइल्स है ना यहाँ की, आप ध्यान से देखोगे हल्का हल्का ना इसमें वो लाइनिंग वाला है, बिल्कुल प्लेन वाइट नहीं है ये। ये देखो ना इसमें कुछ कुछ है, डिज़ाइन है, हल्का ब्राउनिश ब्राउनिश सा शेड आता है टाइल्स में। ये देखो मम्मी ने मेरा काम बढ़वा दिया, विहान के हाथ में बालूशाही दे दी। मैंने मम्मी को हमेशा मना करती हूँ कि मम्मी इसको हाथ में मत दो, खिला दो। मैं इसको हमेशा खिलाती हूँ, मुंह में इसके डालती हूँ अगर खाना है तो। मम्मी क्या करते हैं इसको हाथ में दे देते हैं। और ये देखो सारा फैला दिया सारा, फिर मुझे अब समेटना पड़ेगा। यहाँ पे मैं दूध गरम कर रही हूँ और ये मम्मी नमकीन चावल बना रहे हैं। देखो ये पीले चावल हैं हल्दी वाले, इसमें थोड़े से नमकीन चावल, इसमें टमाटर, ये आ, क्या बोलते हैं इसको, मटर, हाँ मटर है। दूध मैं गर्म कर रही हूँ क्योंकि मेरे सिर में हो रहा है दर्द, इसके लिए मैंने ये देखो कॉफ़ी है, चीनी है, उबाल आ जाए तैयार करते हैं। फिर से सारा बेड दोबारा से मैंने झाड़ा, यहाँ दोबारा से निकाल के सारा झाड़ू लगाया। बाबू अंदर आ जाओ। अब मैं दोबारा से अपनी कॉफ़ी गर्म करती हूँ। मम्मी ये क्या कर रहे हो प्याज, ये क्या बनाओगे?
क्या? गाजर मटर, सब्जी।
गाजर मटर ठीक है, मैं एक बार कॉफ़ी गर्म कर लूँ मम्मी, एक बार शांति से बैठ के चाय पीऊंगी। मम्मा विहान को देख लोगे ना, मैं इतने थोड़ी देर अपनी ये कॉफ़ी पी रही हूँ, चाय कह रही थी। एक बार देख लो मम्मी कहीं गिर ना जाए ये। मैं आराम से बैठती हूँ, ठीक है। एक्चुअली इस ठंड की वजह से है, मैंने ना कल वो पहन लेना था, टोपा वगैरह पहन लेती ना तो मेरे नहीं होता। अभी एक दो दिन लगेगा टाइम ठीक होने में। बाबू नानी ने देखो बड़े प्यार से आपके लिए चावल बनाए हैं, ये खा लो, उसके बाद आप सो जाना, ठीक है। आज वैसे लेट कर दिया आपने, पता है अभी क्या बात है है मम्मा? अभी वैसे तो कहने में तो ऐसा लग रहा है कि ना जैसे ठंड कम है कम है, लेकिन मम्मी ठंडी हवा ज्यादा है, ठंड कम है, ठंडी हवा कानों में पड़ने वाली, हवा वाली ठंड तो अभी भी है।
उसके मुंह में क्या है?
शक्कर पारा। दही तो बढ़िया जम गई मम्मी, गाढ़ी गाढ़ी सी एकदम।
हाँ
तो ये है हमारा खाना। नमकीन चावल है, साथ में लहसुन की चटनी है और दही दही भी थोड़ी सी मैंने आज ले ही ली है। मैं मम्मा को बोल रही, मम्मी इतनी सी दही दी बिल्कुल ही मुझे। मैं मैं, मैं खुद डालती तो मैं इसे डबल लेती खुद के लिए। मम्मा लोग तो कहते हैं कि माँ ज़्यादा देती है।
और ले ले।
माँ तो थोड़ी देती है चीज़।
ले और ले ले मैंने तो जान की कम दी। मैं पता नहीं।
नहीं कहते नहीं है कि माँ तो ज़्यादा मतलब बस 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 मम्मी बस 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 ज़्यादा होगी अब ज़्यादा होगी।
खाओ खाओ खाओ। चलो आधा दूध आएगा फिर जमा।
दही यार वैसे ना दूध से बढ़िया है। अब मैं ना मतलब मेरे को अब जैसे जो सीज़न आ रहा है ना जैसे फरवरी से फरवरी से लेकर नवंबर तक मैं दही रेगुलर खाती हूँ। अभी मैंने खाना खाया और पता नहीं मेरा गला सूख रहा है, या तो मैंने कॉफ़ी ज़्यादा पी ली, आज सुबह से दो गिलास पी ली, बेसन का चीला खाए है, उससे मेरे को प्यास इतनी लग रही है, मैं बार बार पानी पी रही हूँ, फिर भी मेरे को अंदर से प्यास लग रही है, या तो मेरा होठ फट रहा है, थोड़ा सा मुझे तब मतलब ड्राई ड्राई फील हो रहा है। तो देखिए मुझे आज आपके सबके साथ एक बात करनी थी। देखिए, मैं भी इंसान हूँ, मुझसे भी गलतियाँ हो जाती हैं, है ना? और पब्लिक प्लेटफॉर्म पे ऐसा होता है कि आप कोई बात आपने बोल दी, उस टाइम आपने इतना नहीं सोचा उस बात के बारे में, लेकिन बाद में क्या है ना कि हम बैठ के कई बार ऐसा होता है, क्योंकि ये काम बहुत ही ऐसा है। देखिए, कभी ऑफ़िस में अगर आपसे कोई फ़ाइल में कोई गलती हो जाए तो आप वो ठीक कर सकते हो या फिर हो जाएगा वो काम ठीक, लेकिन यहाँ पे आप पब्लिक प्लेटफॉर्म पे अगर आपने कोई गड़बड़ कर दी, कोई बात बोलने में ऐसी बात बोल दी या कह दी तो आपकी चीज़ें ना मतलब दिक्कत कर सकती है लाइफ में, है ना? अब वो ही गलती मेरे साथ एक हुई जो कि मैंने बाद में सोचा, उस टाइम मैंने नहीं सोचा। मेरी बात कहने वाली बात मेरी गलत नहीं थी, लेकिन मैंने उस बात को किस तरीके से रखा वो गलत हो गया, है ना? तो देखिए, मैं बात मैंने अभी आज से मेरी कुछ मही, कुछ दिनों पुरानी I think दस पंद्रह दिन पुरानी वीडियो थी मेरी, है ना? उसमें मैंने एक बात आपके साथ रखी थी जिसमें मैंने ये बोला था, देखो मैं, मेरे, मैं आपके साथ वो भी बताती हूँ कि मैं बोलना क्या चाह रही थी। देखिए, उस वीडियो में मैंने ये बात बोला था कि देखिए, मेरा तो समाज के सामने शादी हुई थी, है ना? तो समाज के सामने शादी हुई थी, इसीलिए देखो मेरा दिख गया लोगों के सामने, लोगों ने मतलब मुझे तो ये मतलब पता है, लोगों को पता है कि देखो मेरे हस्बैंड गुजर गए तो मैं मतलब ये है, तो लोगों ने मतलब मेरा कहने का ये मतलब था उसमें कि देखिए आजकल मैंने उस वीडियो में ये बात बोली थी कि आजकल देखिए लड़कियाँ हैं लिव इन में रहती हैं, शादी से पहले भी मतलब उन मतलब होता है सब कुछ पास्ट होता है हर लड़की का, है ना, मतलब नहीं मतलब कुछ लड़कियों का होता है तो वो पास्ट होता है, लेकिन जब वो शादी के लिए जाते हैं तो देखिए शादी के बाद के बाद जाते हैं तो देखिए उनका जो पास्ट है वो दुनिया को नहीं पता ना, पास्ट दुनिया को नहीं पता है ना, तो वो जब शादी करते हैं ना तो लोग उनको क्या करते हैं रिस्पेक्ट से मतलब इज्जत के साथ मतलब देखते हैं कि चलो कोई नहीं है ना, उनका कोई पुराना पीछे कुछ नहीं था। लेकिन जो लड़की ने मतलब पहले शादी करी, शादी करने के बाद उसने मान लो तलाक हो गया उसका, तलाक होने के बाद क्या हो गया, वो अपने पति से अलग हो गई। पति से अलग होने के बाद जब वो फिर दोबारा दूसरी शादी करने जाएगी तो उसको क्या होता है, थोड़ा सा इस अलग नजर से देखा जाता है कि अरे ये तो तलाकशुदा है। तो मेरी बात मैंने उस वीडियो में ये बोला था कि देखिए अगर देखिए मैं, मैं अगर मे, मेरे पति गुजर गए, देखो मैं वो तो समाज के सामने हुआ, या कोई लड़की है जो तलाकशुदा है, है ना, वो समाज के सामने चीजें हो गई है ना, आ गई सामने, देखो चीज तो वही है ना। अगर कोई लड़की बिना शादी के मतलब चीजें हो रही हैं, उसके बाद शादी कर रही है, लेकिन वो समाज के सामने नहीं आ रही ना चीजें, तब तक सब बढ़िया है, चलता है। तो उस वीडियो में मैंने ना एक बात जो मेरे गल, गलत निकल गई मेरे मुंह से, मैंने ये बोल दिया कि अगर मैं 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 विधवा हूं तो इस तरीके से तो मेरी फ्रेंड भी तलाकशुदा हुई। क्यों? क्योंकि देखो उसका भी तो पास्ट था, लेकिन वो दुनिया के सामने नहीं था ना। अगर देखा जाए तो देखो अगर अगर मैं ये हूं तो वो तलाकशुदा हुई, मतलब मैंने इस तरीके से कोई बात बोली थी। तो यहाँ पे देखो मेरी बात का, मैं ये बोलूंगी आज की मेरी बात ये गलत थी, मेरे को ये बात बोलनी नहीं चाहिए थी, है ना। क्यों? क्योंकि मेरे को बाद में मैंने बैठ के आज सोचा कि देखो यार मेरी तीस या चालीस फ्रेंड्स रही होंगी, फीमेल फ्रेंड्स, है ना, तीस चालीस फ्रेंड्स रही होंगी आज तक मेरी जिंदगी में, है ना। मान लो चालीस पचास दोस्त रहे होंगे मेरे बचपन से आज तक, है ना। तो मैं किसकी बात कर रही हूँ वो तो मुझे पता है, तो मैंने तो वो बात इसलिए बोल दी यहाँ पब्लिक प्लेटफॉर्म पे, मुझे लगा कि आप लोग थोड़ी जानते हो मैं मेरी फ्रेंड को किसी को, या आप लोग थोड़ी जानते हो कि मैं किसकी बात कर रही हूँ। तो मैं मैंने तो मैंने नाम नहीं लिया किसी का, आइडेंटिटी नहीं रिवील करी, कुछ नहीं करी, लेकिन यहाँ पे मुझसे गलती हो गई। आप कहोगे कैसे? तो देखिए मैंने क्या बोला, मेरी फ्रेंड, देखो आप लोग नहीं जानते मेरी कौन सी फ्रेंड है, लेकिन ऐसा तो नहीं है ना मेरी, अब मान लो मेरी कॉलेज में भी दोस्त थी, स्कूल में भी मेरी दोस्त थी, है ना, कॉलेज मैं ऑफिस में जाती थी तो ऑफिस में भी मेरी दोस्त थी, उसके बाद मैं मैं बचपन में भी मेरी दोस्त थी, पड़ोस में भी मेरे कुछ दोस्त थी, है ना, और भी बचपन की भी फ्रेंड्स थी। तो अब इससे दिक्कत क्या होगी? देखो मैंने ये बात किसके लिए बोली, ये ये आप लोगों को नहीं पता, नहीं पता। अब देखो कल को क्या होगा, इस चीज ये बात मेरी इसलिए मेरे को लगा कि मेरे से गलती हो गई यहाँ पे। मैं बात समझाना कुछ और चाह रही थी लेकिन वो बात निकल कुछ और गई कि देखिए अब मान लो मेरी कोई मेरी कोई वीडियो है मान लो, है ना, तो वो मान लो मेरी कोई फीमेल फ्रेंड है, किसी भी तरीके से वो हो, चाहे मेरी कॉलेज की हो, चाहे मेरी स्कूल की हो, चाहे कहीं की भी हो, मान लो कि ऑफिस की मेरी कोई दोस्त है, है ना, उसके उसके हस्बैंड ने देखी तो वो क्या सोचेगा कि निधि की दोस्त तलाकशुदा थी या निधि की दोस्त ऐसे थी, तो वो क्या सोचेगा कि यार मेरी वाइफ तो निधि की दोस्त थी। तो यहाँ पे वो क्या सोचेगा कि यार निधि की दोस्त थी तो इसका मतलब ये इसकी बात कर रही है। यहाँ पे मुझसे गलती हो गई, आप समझ रहे हो इसका मतलब कि मैंने अपनी चालीस पचास दोस्त जो मेरी रही होंगी आज तक मेरी जिंदगी की, उन सबको कटघरे में लाके खड़ा कर दिया।
शक के दायरे में लाके खड़ा कर दिया। अब मान लो कोई और मेरे जानने पहचानने वाला है, जो कोई मान लो कॉलेज में कोई लड़का है, वो मेरे को जानता है कि मेरी ये ये फ्रेंड थी कॉलेज में, तो वो वो क्या होगा, उन लड़कियों को शक के दायरे में देखेगा जो मेरी वो दो तीन दोस्त रही होंगी, चार फ्रेंड्स पांच फ्रेंड्स कॉलेज में, है ना। और कोई मेरे को स्कूल से जानता होगा तो मेरी स्कूल की जो दोस्त थी उसको शक के दायरे में देखेगा। तो यहाँ गलत गलती क्या हो गई कि मेरी मेरी इंटेंशन गलत नहीं थी, मेरी सोच गलत नहीं थी, लेकिन मेरी बात कहने का तरीका गलत हो गया। मैं अपनी इस बात के लिए मैं माफी मांगना चाहूंगी आप सबसे कि मैं गलत थी। क्यों? क्योंकि मेरी बात करने का तरीका गलत बन गया। मेरे को ये बात बोलनी थी उस टाइम कि देखिए मैं ये कहना चाहती हूँ कि कुछ लड़कियां हैं, मैं अपना नाम ना लेके मेरे को मैं जनरल टर्म्स में बोल सकती थी ये बात। मैं ये कह सकती थी कि देखो बहुत सी लड़कियां ऐसी होती हैं, है ना। मेरे को ये कहने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहाँ पे। ये फ्रेंड वर्ड मैंने गलत यूज कर लिया यहाँ पे, और मुझे ये बात बाद में रियलाइज हुई। और वो होता है ना, जो चीज एक बार चली गई सोशल मीडिया पे तो चली गई। तो इसलिए मैं यहाँ पे सॉरी बोलना चाहूंगी और मैं ये बात ओपनली बोलना चाहूंगी कि देखिए हो सकता हो मेरी ये वीडियो मेरी कॉलेज की कोई फैमिली देखती हो या कोई स्कूल की देखती हो या उसकी देखती हो, तो मैं किसी को भी यहाँ टारगेट नहीं कर रही हूँ या किसी को भी कटघरे में नहीं डाल रही हूँ, समझ रहे हो वो चीज़। तो प्लीज़ किसी के ऊपर भी आप उड़ता तीर मत लेकर जाइएगा कि मैं उसकी बात कर रही थी या इसकी बात कर रही थी। मैं जनरल टर्म्स में बात कर रही थी। हो सकता हो मैं किसी और किसी की बात भी ना कर रही हूँ, हो सकता हो मैं मैंने एक ऐसे ही एक एग्जाम्पल दिया हो आप सबको कि ऐसा होता है। होता नहीं कई बार हम क्या कहते हैं, हम किसी एक का ऐसे एग्जाम्पल लेके बात अपनी रखने की कोशिश करते हैं, तो वो एग्जाम्पल मैं कुछ और तरीके से रखती तो ज्यादा बेटर था। अब आप सब भी समझ रहे होंगे ना कि निधि ने कहाँ गड़बड़ कर दी, मेरी बात करने का तरीका गल उल्टा सीधा हो गया है ना। तो मैं इस चीज के लिए सॉरी बोलना चाहूंगी दिल से कि हाँ मुझसे गलती हुई, गड़बड़ हुई, और ये चीज किसी का घर खराब कर सकती थी, है ना। अगर मान लो किसी का पति शक्की हो, है ना, शक्की हो, अलग तरीके का हो, और वो मेरी वीडियो देख ले और मैं किसी और मैं उसको लगे कि हाँ मैं उसकी फ्रेंड थी, तो वो तो पता नहीं क्या क्या शक कर लेना अपनी वाइफ के ऊपर कि हाँ यार निधि ने जरूर इसके बारे में बोला होगा, उसके बारे में बोला होगा। बट एज सच मैंने तो किसी के बारे में भी नहीं बोला, है ना। मैंने तो सिर्फ एक एग्जाम्पल दिया था कि देखिए लड़कियां जो होती हैं हर तरीके की लड़कियां होती हैं, है ना। यहाँ पे गलती क्या हो गई कि मैंने एक शब्द जो गलत निकल गया ना, वो गलत लेकर चला गया चीज को पूरी, है ना। तो इसलिए मैं अपनी बात को वापस लेती हूँ यहाँ पे जो मैंने पब्लिक प्लेटफॉर्म पे बोली, और उस चीज के लिए मैं सॉरी भी बोलती हूँ, और मैं किसी का घर नहीं तोड़ना चाहती हूँ, कोई भी हो उसमें एक्स वाई जेड। और मैं यही बात बोलूंगी कि अम, देखिए, कुछ चीज़ें देखिए, मेरे साथ लाइफ में कुछ चीज़ें हुई। देखो, कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें मेरी लाइफ में चलो हुई जिन जिनसे मैं नाराज़गी हुई मेरी, है ना? जैसे कि कुछ कुछ चीज़ें मैंने बोली कि हाँ यहाँ पे कि मेरे साथ ऐसा हुआ, वैसा हुआ, लेकिन हाँ मैं, मैंने किसी का पर्टिकुलर कभी नाम नहीं लिया कि हाँ यार, उस, उसकी वजह से ऐसा हुआ, वैसा हुआ, लेकिन यहाँ पे क्या है ना, बस इतना बोलूँगी कि कई बार क्या होता है, आपकी इंटेंशन गलत नहीं होती, बात भी गलत नहीं होती जो आप कर रहे हो तो लेकिन बात कर, बात रखने का तरीका कई बार थोड़ा सा गलत हो जाता है, वो मेरे साथ हुआ उस टाइम। और इसलिए मुझे बाद में आज मैं खाली बैठी सोच रही थी और मैंने कहा, निधि, तूने ये गलती गड़बड़ कर दी, तूने बात रखनी, तुझे रखनी नहीं आई अपनी बात ढंग से उस टाइम, और इस बात का मतलब गलत निकल जाता है है ना, और तू, तेरी इंटेंशन भी गलत नहीं थी। तो इसीलिए इस बात को मैं वापस लेकर आप सबसे सॉरी बोलती हूँ और अपनी दोस्तों से भी सॉरी बोलती हूँ। अगर मेरी पचास दोस्त रही होंगी कभी लाइफ में पास्ट में, तो मैं पचास की पचास से सॉरी बोलती हूँ कि मैं आपके लिए नहीं बोल रही थी ये बात, मैंने जनरली बोली थी, मैं किसी के लिए नहीं बोली। ठीक है जी, तो चलिए इस वीडियो का मैं ही एंड करती हूँ। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों में फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा और अपना खूब सारा ध्यान भी रखिएगा। <laughs> Bye bye, take care.